चन्डिगड में आज सुबह से आकाश में बादल चाय हुए हैं जिसके कारण सूर्य देवता के दर्शन नहीं हुए है बादलों के साथ हवा भी चल रही है जिससे एका एक ठंड बढ़ गई है सुबह से ही हलकी बारिश हो रही है मौसम में अचानक गर्मी देखी जा रही है लेकिन आज हुई बूंदा बांदी के बाद एक बार फिर मौसम ठंड नुमा हो गया है मौसम विभाग के चन्डिगड केंदर के निदेशक सुरेंदर पाल के अनुसार नौर्थ जे अनके में वेस्टर्न डिस्टिबिंस एक्टिव है इसकी वज़े से पहाडों पर बर्फबारी के असार है मैदानों में इसका जादा असर नहीं पड़ेगा शहर में आज सारा दिन हलकी बारिश रहेगी जिसके कारण मौसम में ठंड महसूस की जा सकेगी हालाकि उसके बाद मौसम एक बार फिर वैसा ही हो जाएगा बुदवार को दिन का तापमान 23.8 डिग्री दर्च किया गया जो सामाने से 3 डिग्री जादा दर्च किया गया मंगलवार रात का नियूंतम तापमान 12.6 डिग्री दर्च किया गया था जो सामाने से 6 डिग्री जादा रहा इसकी वाज़े आसमान में बादल चाना रहा चन्रीकट से सौरफ शर्मा की रिपोर्ट अभी जो दोर चल रहा है वारिस का कुछ पंजाब के नौर्थ इस्टर पंजाब और नौर्थ हर्यानमे अभी कंटिन्यू करेगा आज पंजाब हर्यानम के और हिस्थों में बारिस होगी और उसके बाद परकल से मौसम ठीक होजागा विसकते हैं कुछ उलब रिस्टि भी हो फेबरी में फ़र्व की इंस्टांसिस कम रहेंगे लेकिन जो की बारिज जो है एक आध स्पैल एक दो स्पैल और आने की से बावना है फेबरी मांत में तो थंड जो है टिंपरेट्चर जो है सुबह साम जो आपको एक ठंड़क फील होगी वो भी कंटिल्यू करेगी कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करेगी थैन्ने वादी